हाई गाईज आज मिलाया हूँ डो जो विस्ट मी डैड एंजलीना जोली स्टरर ये एक एक्षन ट्रिलर मूबी है जो इसी साल मैं को रिलीज हुआ है फिल्म के कहानी कुछ इस तरह से है किसी जंगल में भैंकर रूप से आग लगी होती है जिसे बुझाने के लिए फाइर फ लिटा है और उनका एक साथ ही आके चपेट में आ जाता है तब ही दूसरी और से कुछ लड़कों के चीखने की आब आ जाती है जिसके साथ ही हैना की नीड टूटी जाती है इससे हम समझ पाते हैं कि हैना अपनी उस अरिट को लेकर स्ट्रगल कर रही है उसी सुबार डिस् पर मेरे उन्हें अंदर आने देती है और फिर कुछ दिर्बाद वो दोनों वहाँ से निकल कर जाने लगते हैं सबुकुछ बिल्कुल पीस्फूल नजर आ रहा था पर उनके जाने के साथ ही घर में धमाका हो जाता है इससे हम समझ पाते हैं कि वो दोनों यहां उन्हें मार कर रहा था तभी निव जाता है कि गैस लिख के चलते डियर रोबर्ट और उसका पूरा परिवार मारा गया इसे देखते ही ओबन समझ जाता है कि ये कोई गैस लिख के बज़े से नहीं बलके उनकी हत्या की गई है वो फॉरन कॉनर को लेकर घर से भागने लगता है कॉनर के पुछने पर कि हम क्यूं भाग रहे हैं। ओबन कहता है कि उसे illegal transaction से जुड़े कुछ सबूत मिला था जिसे उसने Robert को सौपा था। आज वो मारा गया, तो इसका मतलब अब वो लोग उनके पिछाएंगे। इसलिए उन्हें सिर्फ ऐसे लोगों के पास जाना होगा, जिन्हें वो लोग अच्छी तरह से जानते हैं। इधर वो दोनों ऐसासिन ओबन के घर पहुँचता है, और देखता है कि ओबन घर से भाग चुका है। वहें पर उन्हें एक फोटो मिलता है, जिसमें ओबन और कॉनर एक कपल इथन और एलिसन के साथ था। इथन सेरिफ है, मतलब पुलिस वाला और एलिसन एक सर्वाइवल स्कूल चलाती है। इसकूल का नाम देख उन्हें आइडिया हो जाता है कि वो दोनों अभी कहां जा सकता है। इधर काम के बाद इथन घर पहुँचता है, जहां हम देखते हैं कि एलिसन अभी प्रेगनेंट है। उनके बातों से हम जान पते हैं कि एथन हेना की एक्स बोईफ्रेंड है। वो बाद बाद पर अपनी जान को जोखी में डालती है। इस पर एलिसन कहती है कि तुम्हें उसे समझाना चाहिए कि जो हुआ उसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। अभी रात में वो दोनों हसी मजग कर रहे थे और उसी वक्त ओवन का फोन आता है जो कहता है कि वो मुसीबत में है इसके अगली सुबा हैना मॉंटेना के लुकाउट टार पहुंचती है जहां कुछ दिन छुट्टी के तौर पर उसे पोस्ट क्या गया था वहाँ थोड़ी ही देर में उसे बिजली तुफान आने का अंदेशा दिखता है जिसे वो तुरंथी रिपोर्ट कर डेटी है पर उधर से जवाब आता है कि जब तक तुम्हें जंगल में आग ना दिखे कुछ भी रिपोर्ट मत करना हेना समझ जाती है कि उसे नजर अंदाच किया जा रहा है उसे फिर से याद आता है कि कैसे उसके सामने ही उसके एक साथी और वो तीन मासुन लड़के आके चपेट में आ गया वो रोनी लगती है उसी बग इथन का फोन आता है जो से समझाता है कि उसकी कोई गलती नहीं थी फोरेस्ट डिपार्मेंट को किसी के उपर ब्लेम करना था तो उन्होंने वो ब्लेम तुम्हारे उपर डाल दिया हेना के कहने पर कि उसकी गलत डिडिंग के बज़े से ही वो हाथसा हुआ इथन कहता है कि डिपार्टमेंट ने वो गलत डिडिंग की और फिर तुम्हें बताया गलती उनकी थी तुम्हारी नहीं इसलिए तुम्हें इस खैल को अपने मन से निकालना होगा इधर होटल में ओबेन कोनर को एक लेटर डिटा है और कहता है कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो फिर इस कागज को तुम सिर्फ ऐसे इंसान को देना जिस पर तुम भरुसा कर सकते हो और फिर वो दोनों वहाँ से निकल कर जानने लगते हैं वहीं जैक और पेटिक भी मॉंटेना पहुँच चुके थे जो रास्ते में एक जगा पोजीशन लेकर ओबिन का आने का इंतिजार करने लगता है उधर वो बिजली तुफान जंगल के करीब तका पहुँचता है जिसमें से भेंकर रुप से बिजली गिरने लगती है तभी एक बिजली टावर में भी गिरने वाली थी जिसे देखेना फॉर नीचे उतरने लगती है पर रसी छोट जाने की वज़े से वो गिर कर बेहोस हो जाती है इधर ओबिन जैसे ही उस जगा पहुचता है दोने एसासिन उन पर गोली बर्षाने लगते हैं वे जैक से तो किसी तरह बच जाते हैं पर उपर रहे पेट्री की गोली से ओबिन घायल हो जाता है और गाड़ी सिधा नीचे जा गिरता है बचने का कोई चारा ना देख ओबिन कॉनर को कुछ सबुत देता है और कहता है कि तुम उस नाले से होकर भागते रहो क्योंकि नाले नदी तक ले जाते हैं और नदीया सहर तक तुम्हें ये सबुत नीचे सामने रखना है ये कहने के बाद ओविन उसे जाने को कहता है कॉनर जाड़े के पीछे चुपा रहता है जहां उसके आंखों के सामने ही जैक और पेटरिक ओविन को मार डालते हैं उसे बगत आगे से एक गाड़ी आती है जिसे देखिये फौरण हत्यार को चुपा देता है वो और अटा कर पूछती है कि क्या यहां कुछ हुआ है जबाब में जैक कहता है जी नहीं मैम सब कुछ ठीक है और इतना कहते ही वो गन निकाल कर उसे सूट कर देता है इससे एक बात तो साफ हो जाता है कि अपने मिशन को पूरा करने के लिए ये दोनों किसी भी हद तक जा सकता है गाड़ी को किनारे कर वे वहाँ से निकल जाते है मगर रास्ते में ही उन्हें नियूज मिलता है कि यहां हिल रोट के पास दो लोग मारे गए हैं एक औरत और एक मर्ड वे समझ जाते हैं कि ओविन का बेटा वहां से बच निकला है इतने में ही उनके बॉस का फोन आता है और जेक कहता है कि हम तुरनता रहे हैं इधर होस में आने के बाद हेना अपने खाओ को साफ कर रही थी और उसे बग भागते भागते कॉनर भी वहां पहुचता है हैना को देख वो भागने लगता है पर आखिरकार हैना के भरोसा दिलाने पर कि वो उसकी मदद करना चाहती है उसके साथ टावर के और चलने लगता है इधर जैक उनके बॉस से जाकर मिलता है जहांका बॉस आर्थर कहता है कि तुमने उस लड़के को मिस कर दिया मान लो कि जो सबूत हमें बिए के घर से मिला ओबन ने उसका डुब्लिकेट बना लिया था और अब वो डुब्लिकेट उसके बेटे के पास है और अगर मान लो कि अगर उसने वो सबूत न्यूच के सामने रख दिया तो फिर हमारी दुनिया में तबाही मत जाएगा इसलिए जो भी करना है बिल्कुल बारिकी से करो तुम्हें पूरी जूठे जो करना पड़े करो मगर उस लड़के को खतम कर दो यह कहते हुए आरठर चला जाता है जैक पेट्रिक से कहता है कि अब से जो भी हमारे रास्ते आएगा हम से खतम कर देंगे पेट्रिक के कहने पर मगर इससे तो पूरे सहर का धियान हमारी टरफ आजाएगा जैक कहता है तो फिर सहर का धियान इस चीट से हटा कर कहीं और लगाना होगा और ये कहने के बाद वो flares निकलता है और जंगल के और फेकने लगता है इथन जो उसी hill road से होकर जा रहा था गाड़ी को रोकता है और देखता है कि जंगल में आग लग चुका है इधर टार में पहुंचकर हेना देखती है कि बिजिली के वेज़े से वहां का सारा एक्विप्मेंट खराब हो चुका है इसे देख वो कहती है कि अब हमें सहर टक चल कर जाना होगा अब अगर तुम चाहो तो हम अज़ रात को ही निकल सकते हैं या फिर कल सुबह को इस पर कॉनर उसे वो खत देता है जिसे पढ़ने के बाद हैना कहती है कि हम अभी निकल रहे हैं अभी साम के बक्त एलिसन उस ही लोड़ बाली न्यूज को सुन रही थी और टभी वहाए गाड़ी आता है वो इथन है समझकर डरबाजा खुलती है पर हम देखते हैं कि वहाँ जेक और पेट्रिक एब्याई के भेस में आ पहुँचा है जेक कहता है कि इथन ने जो आज मर्डर हुए है उसे के बारे में बात करने उन्हें यहां बुलाया था क्या वो लोग अंदर आ सकते हैं एलिसन समझ जाती है कि जरूर कुछ गड़बड है वो वहाँ से भागने की कोशिस करती है पर यह दोनों से दबोज लिता है जेक के पुछने पर एलिसन बताती है कि वो लड़का यहां नहीं है और उसे नहीं पता कि वो इथन के पास है या नहीं मगर Jack इस पर एक इन नहीं करटा और एक गरम लोहा लेकर उसे सब कुछ सच बताने को कहता है इस पर Alison से जुड बोल देती है कि हैं इधन को वो मिल चुका है कन्फर्म करने के लिए Jack उसे इधन को कॉल लगाने को कहता है और कहता है कि वो उसके साथ बिल्कुल केजोली बात करे यहाँ पर एलिसन इथन को एक सिक्रेट मेसेज दे देती है जिसे जैक पकड़ लेता है और फिर उसे मारने वो आगे बढ़ता है मगर एलिसन अपनी होसियारी से उन पर फायर स्प्रे कर बहा से भागने में काम्याब हो जाती है इधर हेना और कॉनर चलते हुए जा रहे थे और टभी रास्ते में ही वो लोग बिजली तुफान के चपेट में आ जाते हैं उससे बचते हुए दोनों भाग रहे थे मगर तभी एक बिजली हैना के बिलकुल करीबा गिर्टा है और कुछ पल के लिए वो बेहोस हो जाती है कॉनर घबरा जाता है और कहते हुए कि वो उसके आँखों के सामने ही मारा गया वो रोनी लगता है यहाँ यह दोने ऐसासिन एलिसन को ढूनने में लगा था और उसे वक्त इथन एक सेरिफ के साथ वहाँ पहुँचता है पर इससे पहले कि वो लोग कुछ कर पाते पैट्रिक सेरिफ को गूली मार लेता है और फिर पीछे से जैक आकर इथन को बंदी बना लेता है वो कहता है कि अगर तुमने कोई भी होस्यारी की तो तुम्हारी प्रेगनेन पत्नी मारी जाएगी पुछने पर कि वो लड़का कहा है इथन कहता है कि उन्हें अभी भी वो नहीं मिला है साइट टकर के दोरान वो गाड़ी से बाहर गिर गया होगा एक सर्च टिम को उसे ढूनने का काम स्वपा गया था मगर आग लगने के चलते उसे रद कर डिया गया इस पर जैक कहता है अब तुम्हार हम उसे ढून देंगे और ये कहने के बाद वो इथन के साहरे को ढूनने में लग जाता है इधर चलते चलते हैना देखती है कि आगे जंगल में आग लग चुका है कोई और चारा ना देख वो दोनों बापस चलने लगते हैं यहाँ एलिसन जो छुपी हुई थी GPS की मदद से इधन का लोकेसिन ट्रेक कर लेती है और घोडे में सबार होकर उसके पीछे जाने लगती है वहीं हैना और कॉनर टावर में बापस पहुँचते हैं और हैना अपने घावों पर मरहम लगाने लगती है मगर तभी कपड़े बदलते बग उसका धियान बाहर के और जाता है और वो देखती है कि दो आदमी इधन को बंदख बनाकर टावर की तरफ ही आ रहा है इसे देख वो फॉरन करनल को नीचे जुकने को कहती है यहाँ जैक पेट्रिक से कहता है कि वो लोग छुपकर टावर पर नहीं चड़ सकते अगर वहाँ कोई फायरफाइटर है तो वो उन्हें आसानी से मार देगा फिर वो इधन से कहता है कि टावर पर टूम चड़ो अगर वो लड़का वहाँ है तो उसे नीचे लाओ पर टे देख लेता है और वो दोनों टार पर गोली चलाने लगते हैं इधन घायल हो जाता है मगर हैना और कॉनर वहाँ से उतर कर भागने लगते हैं ये दोनों भी उनके पीछे जा रहे थे मगर उसे वक्त एलिसन भी आ पहुंचती है और इन पर गूली चलाने लगती है अब इसे देख जैक पेट्रिको कॉनर के पीछे जाने को कहता है और खुद एलिसन की और बढ़ता है ठीक उसके पास पहुँचते ही उसकी मेग जिन खाली हो जाता है और मौका देख एलिसन उसे घायल कर दिती है उसके पुछने पर कीथन कहा है जैक कहता है कि वो तार के उपर मरा पड़ा है इसे सुन एलिसन सूट कर दिती है मगर उसकी भी रैफल खाली हो चुकी थी अब इसे देख Jack to run रिलोट करने लगता है मगर इसे पहले कि वो एलिसन को मारता एलिसन रिलोट कर उसे सूट कर देती है Jack कहता है कि मुझे इस जगह से नफरत है जब आप मैं एलिसन कहती है ये भी तुम्हें उतनी ही नफरत करती है और फिर वो उसे मार देती है इधर चोट की बज़े से हेना और आगे नहीं चल पाती और इसलिए वो Connor को instruction दे कर कि वो केसे आक्से बच सकता है वहाँ से जाने को कहती है Connor नहीं जाना चाहता पर हेना के जीट के आगे मजबूर होकर वो चला जाता है हेना बैग से एक एक्स निकालती है और जाकर एक पेड़ के पीछे चुप जाती है कुछी दिर में वहाँ Patrick व्या पहुँचता है और वो उन दोनों को ढूनने लगता है हेना उसे ट्रिक करके मारने की कुशिस करती है पर पेट्रिक बच जाता है वो हेना को मारने वाला था मगर तफी कॉनर आकर उसका ध्यान भटकाता है और मौका देख हेना सपर हमला कर देती है कॉनर बापस चुप जाता है और ये दोनों आपस में लड़ने लगते हैं मगर हेना पेट्रिक के सामने नहीं टिक पाती और पेट्रिक मार मार कर उसे अध्मरा कर देता है वो कॉनर से कहता है कि अगर वो सामने आ जाए तो वो हेना को एक आसान मौत देगा उसे नहीं तड़ पाएगा नहीं तो वो उसे इसी तरह मारता रहेगा Connor बाहर आ जाता है, जिसे रेक पेट्रीक हैना को छोड़ उसकी और बढ़ता है वो Connor को मारने ही वाला था, कि तब ही हैना पिछे से वार कर, उसे बुरी तरह घायल कर देती है तब ही आख को करीब आता देख, पेट्रीक कहता है, कि मुझे खतम कर दो परहना उसे नहीं मारती और कॉनर को लेकर वहाँ से भागने लगती है पैट्रिक जलकर वही मारा जाता है और ये दोनों भागते हुए एक नाले में गुज जाते हैं यहाँ परहना अपनी सर्वाइबल स्किल का इस्तमाल करती है और दोनों बारी-बारी से सांस लेते हुए पानी के अंदर ही रहते हैं इधर टावर में चड़कर एलिशन देखती है कि इथन बूरी तरह घायल हो चुका है तब ही आपको करीब आता देख दोनों ऑक्सिजन माक्स पहनते हैं और एक दुसरे का हाथ पकड़कर मरने का इंतिजार करने लगते हैं सुबा होते होते आग बुझ जाता है और हम देखते हैं कि हैना, कॉनर और साथी एलिशन भी बच चुकी है मगर गोली लगने की वज़े से इथन नहीं बच पाता इसके कुछी दिर में वहाँ फायर फैटर की टीमा पहुँचता है और उन सब को रिस्क्यू कर लिया जाता है हैना को देख हम समझ पाते हैं कि फाइनली वो अपने गिल्ड से आजाद हो चुकी है अभी केंप में कॉनर केहता है कि उसे डर लग रहा है उसका क्या होगा वो कहां जाएगा इस पर हैना केहती है हम मिलकर इसका कोई ना कोई हल निकाल ही लेंगे फिलहाल तो तुम जाकर अपना इंटर्व्यू दो कुछी देर में वहाँ न्यूज दिमा पहुँचता है और कॉनर के जाने के साथ ही ये मूवी यहीं पर डी एंड हो जाता है कहानी बिलकुल ही सिंपल है कुछ पारफुल लोगों के इलिगल काम से जुड़े कुछ सबूत एक फोरेंसिक एकाउंटेंट ओबिन के हाथ लग जाता है और उसे मारने के लिए दो एसासिन जैक और पेट्रिक को हायर किया जाता है वे अससे इन ओबिन को तो मार देते हैं मगर ओबिन का बेटा बचकर निकल जाता है वे उनके पीछे जाते हैं पर उसे नहीं मार पते क्यूंकि उनका सामना दो जाबा जौरत एलिसन और हैना से हो जाता है और आखिरकार वो दोनों ही मारे जाते हैं अपनी जान पर खेलकर हेना कॉनर को बचा लेती है और उसके अंदर जो गिल्ट थी कुछ लोगों को ना बचा पाने की वो भी खतम हो जाता है अब आगे इन तिनों का क्या होता है और क्या कॉनर के इंटर्वी के बाद वे सभी गुनेगार पकड़े जाते हैं ये मुवी में नहीं दिखाया जाता ये वियोर्स के उपर रखा गया है कि उन्हें कैसा एंडिंग चाहिए या फिर सायद हो सकता है इसका एक पार्ट टू बने जिसमें आगे की कहानी को कंटिन्यू किया जाए तो आप ही जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब करके जाएगा और साथ ही कॉमेंट भी करिएगा कि आपको ये मुवी कैसा लगा मिलेंगे अगले वीडियो में सो टे केर और बाई